अगर आपका खाता इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में है तो आपके लिए कहीं न कहीं बड़ी खबर भी है और बुरी खबर है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से कोई भी आप ट्रांजैक्शन करते हैं आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता, लेकिन यहाँ पे एक नया चार्ज लाया गया है जो कि पंद्रह जून से आपको ये चार्ज देना पड़ेगा। चार्ज क्या है, जैसे कि आप स्क्रीन पे आपको दिखा रहे हैं, महीने में तीन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप कैश विड्रॉल करते हैं, कैश डिपॉजिट करते हैं, मिनी स्टेटमेंट निकालते हैं तो आपके महीने के तीन ट्रांजैक्शन बिल्कुल फ्री रहेंगे। अगर उसी महीने में अगर चार या पाँच या तीन से ज़्यादा आप ट्रांजैक्शन कर लेते हैं तो आपको चार्ज देना पड़ेगा। आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम के द्वारा यानी कि ए ई पी एस के द्वारा अगर आप कैश डिपॉजिट या कैश विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको पर ट्रांजैक्शन बीस रुपया और प्लस जी एस टी के साथ आपको चार्ज देना पड़ेगा। ए ई पी एस क्या होता है इस वीडियो में ही समझेंगे, पहले हम चार्ज के बारे में समझ लेते हैं। दूसरे नंबर पे है मिनी स्टेटमेंट। तो यहाँ पे अगर आप मिनी स्टेटमेंट निकालते हैं तीन ट्रांजैक्शन से ज़्यादा तो यहाँ पे आपको पाँच रुपये प्लस जी एस टी के साथ यहाँ पे आपको चार्ज देना पड़ेगा। तो चलिए समझ लेते हैं ए ई पी एस क्या होता है। ए ई पी एस का पूरा नाम होता है आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम, जो कि एन पी सी आई के द्वारा चलाया जाता है, National Payment Corporation of India के द्वारा चलाया जाता है। तो यहाँ पे आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम के द्वारा बैंक खाता धारक को अपने आधार कार्ड या फिंगरप्रिंट या आंखों को स्कैन करके वेरिफिकेशन प्रक्रिया को पूरा करने के बाद माइक्रो ए टी एम की मदद से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करने की अनुमति प्रदान किया जाता है। इस सिस्टम के माध्यम से लोगों को बहुत ही आसानी तरीके से केवल आधार कार्ड या फिंगरप्रिंट की सहायता से वो पैसे निकाल सकते हैं और भेज सकते हैं। इसी को आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम कहते हैं। जैसे कि आप लोग जो है आधार के द्वारा अंगूठे से पैसा निकाले होंगे और अंगूठे से पैसा जमा किए होंगे, इसी तरीके को आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम कहते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में ये नया चार्ज सर्विस लागू किया गया है। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वैसे हम फिर मिलते हैं किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।